हमने पढ़ा था कि जो एब्रेशन होता है, जो दोष होता है, वो लेंसों में पाया जाता है और उसको कम करने के लिए अलग-अलग तरीके होते हैं। हम उन तरीकों से एब्रेशन को कम करते हैं। बट आज हम यहाँ पढ़ लेते हैं कि एब्रेशन होता क्या है, जिसको हम कहते हैं विपतन। विपतन इसको हिंदी में कहा जाता है और हम पढ़ रहे हैं बेसिकली एब्रेशन का एक type, spherical aberration, that means गोलीय विपतन। So hello everyone, welcome to MS Maths, and, uh, in this video we are going to discuss about a type of aberration, that is spherical aberration. Spe-, aberration has two types, that is spherical aberration and chromatic aberration. Spherical aberration arises due to spherical surface of the lens. What is the reason of aberration, spherical aberration? That is, this aberration arises to the spherical surface of the lens. कोई भी लेंस जो होता है उसकी जो स्फेरिकल सरफेस होती है, उसका जो गोलीय पृष्ठ होता है, जिसको हम क्या कहते हैं, गोलीय पृष्ठ जिसको हम कहते हैं, उस गोलीय पृष्ठ के कारण उसमें जो विपतन उत्पन्न होता है, विपतन असल में इसको हम कहते हैं दोष, ये एक प्रकार का दोष होता है। और वो जो गोलीय विपतन है, वो गोलीय विपतन होता है गोलीय पृष्ठ के कारण, यानी कि स्पे-, स्फेरिकल सरफेस के कारण। अब हमने कहा कि इसको कम कैसे किया जा सकता है। कम करने के बहुत से तरीके होते हैं, हमने अलग-अलग तरीकों के बारे में पढ़ा है और कुछ तरीके अपने, अ, हम आगे भी पढ़ेंगे। बट, अ, हम देखें कि इसको कम करने की बजाय इसको खत्म ही क्यों नहीं कर दें। ये जो है हमको पता चल गया कि इसका रीजन क्या है। रीजन है कि arise to spherical surface of the lens. तो हम क्या करें कि लेंस की जो सरफेस है उसके स्फेरिकल यानी उसका जो गोलापन है उसको हटा देते हैं। अच्छा बताइए, जब उसके लेंस के गोलेपन को, स्फेरिकल शेप को, सरफेस को हटा देंगे तो क्या वो लेंस रहेगा? नहीं, वो लेंस नहीं होगा। इसलिए यहाँ पे हम एब्रेशन को हटा नहीं सकते, because aberration जो होता है वो स्फेरिकल सरफेस से जुड़ा हुआ है, स्फेरिकल सरफेस से मिलके लेंस बनता है। अब आप कहेंगे स्फेरिकल सरफेस को ही हटा देते हैं तो क्या वो लेंस रहेगा? नहीं, वो लेंस ही नहीं रहेगा। तो जब लेंस ही नहीं बचेगा तो हमारा काम तो हम लेंस से ही करते हैं ना, वो लेंस सिस्टम में नहीं रहेगा तो हम हमारा जो रिजल्ट होता है वो कैसे फाइंड करेंगे। तो इस टाइप से एब्रेशन को हम मिनिमम कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, बट एब्रेशन को हम खत्म नहीं कर सकते, पूर्णतया समाप्त नहीं कर सकते। सो हम स्फेरिकल सरफेस जो एब्रेशन होता है उसमें दो टाइप के एब्रेशन यहाँ पे पढ़ते हैं। फर्स्ट आता है हमारा एक्सियल और longitudinal spherical aberration, that is, and second आता है हमारे पास में, अ, ट्रांसवर्स और लिटरल स्फेरिकल aberration. एक्सियल को हम यहाँ पे अक्षीय या, अ, इसको कहते हैं अनुदैर्ध्य गोलीय विपतन कहते हैं। यहाँ पे मैं लिख लेता हूं, इसको हम कहते हैं अक्षीय अनुदैर्ध्य, अक्षीय या अनुदैर्ध्य, गोलीय विपथन, अक्षीय या अनुदैर्ध्य गोलीय विपथन हम यहाँ पे पढ़ते हैं। और अगर मैं बात करता हूं कि जो ट्रांसवर्स होता है इसको हम क्या कहते हैं, ट्रांसवर्स को हम कहते हैं, ट्रांसवर्स का मीनिंग होता है अनुप्रस्थ, तो ये हो जाएगा अनुप्रस्थ, या हम इसको कहते हैं लेटरल का मतलब होता है यहाँ पे अनुप्रस्थ, या फिर हम इसको कहते हैं जो हमारा लंबवत होता है, लंबवत गोलीय विपथन। ओके, अनुप्रस्थ गोलीय विपथन या इसको हम लंबवत गोलीय विपथन कहते हैं। अब मैं अगर बात करता हूं कि जो ये विपथन होता है ये कैसे होता है, तो हम एक वीडियो क्लिप के जरिए इसको समझते हैं कि विपथन होता कैसे है, और वहां पे हम इसको आगे समझेंगे कि इसका जो फॉर्मूला होता है वो भी हम कैसे फाइंड कर सकते हैं, एबरेशन की अलग-अलग कंडीशंस जो होती है वो भी हम क्या होते हैं वो मैं आपको वहां पे बताऊंगा। सो यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं वीडियो क्लिप। ये हो जाएगी हमारी प्रिंसिपल एक्सिस और ये हो गया उत्तल लेंस, हम यहाँ पे एक ले रहे हैं, कॉन्वेक्स लेंस ले रहे हैं, और यहाँ पे हम एक पॉइंट ऑब्जेक्ट ले रहे हैं जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। दैट हम यहाँ से बात करते हैं कि पॉइंट ऑब्जेक्ट इसको हम कहेंगे, और अब मैं बात करता हूं कि यहां से एक रे जा रही है, इस रे को हम कहेंगे मार्जिनल रे, यानी कि सीमांत किरण हम इसको कहेंगे, इसको हम यहाँ पे कहेंगे सीमांत किरण। ओके, ये जो सीमांत किरण है ये रिफ्रैक्शन के बाद में आगे इस तरफ यहां से जाएगी। तो रिफ्रैक्शन के बाद में कैसे जाते हैं हमने इसको देखा। अब बात करते हैं कि इसकी एक सीमांत रे, मार्जिनल रे एक और ऊपर से जाती है, उसको भी हम मार्जिनल रे कहेंगे, और वो यहाँ पे आती है और आप देख सकते हैं वो इस पॉइंट पे यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है आफ्टर रिफ्रैक्शन। अब इनको सीमांत रे क्यों कहा जाता है इसका मीनिंग भी समझ लें कि जो पॉइंट ऑब्जेक्ट यहां से आप देख रहे हैं, इस पॉइंट ऑब्जेक्ट के अब इसमें से तो वैसे तो बहुत सारी किरणें निकलेगी, हम सबसे लास्ट की जो सीमा की, जो यानी कि जो, जो बॉर्डर है उसका, वहां से हम क्या कर रहे हैं, रे को ले रहे हैं, जिसको हम कह रहे हैं मार्जिनल रे। अब यहां से हम देखते हैं कि यहाँ पे जो इमेज बन रही है, इस इमेज को हम कहेंगे image by the marginal rays. जो मार्जिनल रे के इंटरसेक्शन से इमेज बन रही है उसको हमने आई ए कहा है यहाँ पे। अब यहां से हम देखते हैं कि एक पैराएक्सियल रे यहां से निकल रही है। पैराएक्सियल का मीनिंग क्या हो गया, जो कि एक्स के जो अक्से, जो हमारे एक्सिस है, ये जो प्रिंसिपल एक्सिस आप देख रहे हैं, इस प्रिंसिपल एक्सिस के नियर है, उसको हम यहाँ पे कह रहे हैं पैराएक्सियल रे, जिसको हम कहते हैं पैराएक्सियल रे, और इसको हिंदी में कहते हैं उपअक्षीय किरण। ओके, अब ये आफ्टर रिफ्रैक्शन जो होगी वो यहाँ पे मिलेगी। अब इसका रीजन भी समझे कि ये रे जो होती है वो यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है। अब यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है तो उसका जो फोकस पॉइंट है वो यहाँ पे हो रहा है, किसका, जो हमारी मार्जिनल रेज है उनका। अब अगर बात करते हैं कि पैराएक्सियल रेज है वो यहाँ पे देख सकते हैं आप, इसके यहाँ से इसका रिफ्रैक्शन होता है तो उसका जो फोकस पॉइंट है वो यहाँ पे इसके साथ में फोकसित होती है, जो वहां पे फोकस होती है। इसी टाइप से एक और पैराएक्सियल रे यहाँ से आती है, उसको भी हमने कहा ये भी एक पैराएक्सियल रे है और वो भी क्या होती है यहाँ पे आप देख सकते हैं फोकस होती है। अब आप देखें कि हमारा जो पॉइंट ऑब्जेक्ट था, आप देखें यहाँ पे ये जो पॉइंट ऑब्जेक्ट है, इस पॉइंट ऑब्जेक्ट का जो इमेज बन रहा है ओके, अब यहाँ पे यहाँ पे देखें कि ये इमेज किसके कारण है? पैराएक्सियल रेज के कारण, जिसको हम आईपी कह रहे हैं, image by the paraxial rays. अब यहाँ पे आप देखें कि ये हमारा एक पॉइंट ऑब्जेक्ट था, बहुत ही छोटा ऑब्जेक्ट था, बस उसको इसने क्या किया, एक्स के अलोंग, एक्सिस के अलोंग इसने क्या किया, उसको फैला दिया। वो इमेज, अब हम इसको इमेज, इसको इमेज माने या फिर हम इसको इमेज माने, हम किसको यहाँ पे इमेज माने? तो उसके लिए हमने क्या किया, यही जो एब्रेशन होता है, यहाँ से देखें आप इस इमेज और इस इमेज का जो डिफरेंस होता है उसी को हम कहते हैं यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनल या अक्षीय एब्रेशन या विपतन। तो आप देखें यहाँ से कि ये एब्रेशन और यहाँ के इसके बीच की जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस, इस डिस्टेंस को हम क्या कह रहे हैं, आप देख सकते हैं ऊपर तक जा रही है, ये डिस्टेंस यहाँ पे कहलाती है लॉन्गिट्यूडनल spherical aberration. ये इक्वल होता है लॉन्गिट्यूडनल spherical aberration, जिसको हम क्या कहते हैं, लॉन्गिट्यूडनल को हम कहते हैं यहाँ पे जो अक्षीय या फिर हम कहते हैं अनुदैर्ध्य। इसको मैं लिख लेता हूं अनुदैर्ध्य गोलीय विपतन, ये होता है अनुदैर्ध्य गोलीय विपतन। ओके, अब हम बात करते हैं आगे कि जो हमारा जो विपतन होता है दूसरा, जिसको हम कहते हैं, जिसको हमने नाम दिया था लंबवत, या फिर हम उसको कह सकते हैं लिटरल या ट्रांसवर्स, जो जो यहाँ से spherical aberration होता है वो कैसे होता है। सो उसके लिए हमने यहाँ पे देखा कि यहाँ पे एक सर्किल बन रहा है, आपने यहाँ पे देखा होगा, ये जो इसके इंटरसेक्ट पॉइंट है, एक इंटरसेक्ट पॉइंट ये है और एक इंटरसेक्ट पॉइंट ये है। इसके जो इंटरसेक्ट पॉइंट है यहाँ पे, इस इंटरसेक्ट पॉइंट की अगर हम बात करते हैं तो ये जो इंटरसेक्ट पॉइंट है यहाँ पे, इनमें जो आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे उस इंटरसेक्ट पॉइंट को टच करते हुए एक सर्किल यहाँ से हम ड्रॉ करते हैं, उस सर्किल को हम कहते हैं सर्किल ऑफ कंफ्यूजन। ओके, इस सर्किल को हमने क्या कहा, circle of confusion. That means क्या हो गया, सर्किल को सर्किल ऑफ कंफ्यूजन, या फिर हम इसको कहते हैं न्यूनतम अस्पष्ट वृत्त। इसको हम कहते हैं न्यूनतम अस्पष्टता वृत्त, अस्पष्टता वृत्त, न्यूनतम, न्यूनतम अस्पष्टता वृत्त हम इसको कहते हैं सर्किल ऑफ लीस्ट कंफ्यूजन। अब इस सर्किल ऑफ लीस्ट कंफ्यूजन की जो रेडियस होती है, आप देख सकते हैं जो रेड कलर से है, इसको हम यहाँ पे कहते हैं आर जो होते हैं उसको हम कहते हैं ट्रांसवर्स या spherical aberration. इस, ये हो जाएगा ट्रांसवर्स स्फेरिकल का मीनिंग क्या हो जाएगा, अनुप्रस्थ, अनुप्रस्थ गोलीय विपतन। तो इस तरह से हमने जो गोलीय विपतन है उस गोलीय विपतन के बारे में पढ़ा। ये था हमारा अनुदैर्ध्य गोलीय विपतन यानी कि लॉन्गिट्यूडनल, जिसको डेल्टा कहते हैं। और यहाँ से हमने देखा कि अनुप्रस्थ गोलीय विपतन जो होती है इसकी रेडियस जो होती है, ये आप देख सकते हैं कि ये वाली जो इसकी रेडियस है, ये रेडियस किसके इक्वल होती है, इसके न्यूनतम जो अस्पष्टता वृत्त की जो रेडियस है वो transverse magnification, sorry transverse spherical aberration, या फिर हम उसको कहते हैं अनुप्रस्थ गोलीय विपतन। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पे इसको समझा है कि एक डायग्राम से, एक हमने जो रे डायग्राम हमने यहाँ पे बनाया है उसके थ्रू हमने इसको समझा। अब हम इसके फॉर्मूले की बात करते हैं।
सो यहाँ से हम इसका फॉर्मूला अगर हम देखें तो फॉर्मूला हो जाएगा यहाँ से, आपने, हमने जो डायग्राम देखा था वो यहाँ पे है और हम इससे बात कर रहे हैं कि ये जो डिस्टेंस है ये कितनी है, डेल्टा डिस्टेंस है, दैट मींस लॉन्गिट्यूडनल aberration. अब इस लॉन्गिट्यूडनल aberration को मुझे अगर फाइंड करना है तो मैं क्या कर रहा हूं कि यहां से यहां तक की उस डिस्टेंस को मैं फोकस ऑफ मार्जिनल जो रेज है उनके लिए लेट कर लेता हूं। ओके, यहां से, अ, यहां तक की जो इमेज है जो ये यहां तक बन रही है इसको हमने फोकस ऑफ मार्जिनल कह दिया। और आप देखें यहां से यहां तक की जो इमेज है इसको हमने कह दिया फोकस ऑफ पैराएक्सियल रेज जो है। तो इनका अगर मैं डिफरेंस फाइंड करता हूं तो वो किसके इक्वल होगा, लॉन्गिट्यूडनल के इक्वल होगा। That means delta is equal to F P minus ये हो जाएगा एफ एम। जो फोकस डिस्टेंस यहां से पी के लिए यानी पैराएक्सियल रेज के लिए है वो हो जाएगा यहाँ पे इसके बीच में। अब यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कि ये जो, अ, सर्किल ऑफ लीस्ट कंफ्यूजन है इसका मीनिंग क्या है, तो इसकी जो इंटरसेक्शन पॉइंट जो है आप देख सकते हैं यहाँ से, इस इंटरसेक्शन पॉइंट को हम मिलाते हैं तो उस टाइम पे हमारे पास में एक सर्किल का निर्माण होता है, सर्किल कंस्ट्रक्ट होता है। तो जो वो सर्किल है वहां पे इमेज बेस्ट क्वालिटी की बनेगी। इस सर्किल पे क्या होगी, बेस्ट इमेज बनेगी। यहाँ पे जो इमेज बन रही है वो कैसी बन रही है, बेस्ट इमेज बन रही है। और उस बेस्ट इमेज के लिए हम क्या कर रहे हैं कि इस सर्किल को हमारे इस ऑब्जेक्ट का इमेज हम लेट कर रहे हैं। ओके, ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है aberration में। इस पॉइंट ऑब्जेक्ट की जो सर्किल है, ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे सर्किल ऑफ लीस्ट कंफ्यूजन, इसको हम यहाँ पे हमारी बेस्ट इमेज लेट कर रहे हैं। सो जो हमने यहाँ पे देखा था वो था हमारा जो विपथन है यहाँ पे गोलीय विपथन यानी कि spherical aberration, और यहाँ से हमने उसके बारे में जो पूरा रे डायग्राम उसको हमने अच्छे से समझा, उसकी वीडियो क्लिप से हमने उसको एकदम देखा एकदम सही से। और आप यहाँ से ध्यान रखें कि जो रेडियस होती है सर्किल की, ये रेडियस किसके इक्वल होती है, जो उसका लंबवत आप देख सकते हैं ये यहां से यहां तक कितना फैल गया ऊपर, इसी को तो हम aberration कहते हैं। ये aberration है हमारा ट्रांसवर्स aberration या अनुप्रस्थ aberration। हमारा जो पॉइंट ऑब्जेक्ट था वो बिल्कुल इतना लंबा चौड़ा फैल जाता, उसका एकदम हम कहते हैं रूप खराब हो जाता है, उसको ही हम aberration कहते हैं। I hope आपको ये जो वीडियो है वो समझ में आया होगा, टॉपिक समझ में आया होगा। So thanks for watching this video, keep watching MS Maths and subscribe the channel MS Maths.